नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुजय और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ऑनलाइन किसी भी प्रकार के फॉर्म को फिलअप करने के लिए फ़ोटो एवं signature को रिसाइज कैसे करें। जहां दोस्तों होता है कि विभिन्न प्रकार के एग्ज़ामों के लिए अलग-अलग फ़ोटो का साइज़ मांगा जाता है। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी ट्रिक बताएंगे जिसके माध्यम से आप किसी भी साइज़ में अपने फ़ोटो एवं signature को रिसाइज कर सकते हैं, वो भी अपने स्मार्टफोन के माध्यम से। एक बात आपको बता दें, हम केवल यहाँ बनाए हुए फ़ोटो को रिसाइज करेंगे। अगर आप सीखना चाहते हैं कि अपने स्मार्टफोन के माध्यम से ऑनलाइन फॉर्म फिल अप करने के लिए फ़ोटो और signature कैसे बनाएं, तो उस वीडियो का लिंक हमारे इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे देखकर सीख सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर केवल रिसाइज करना बताएंगे, तो चलिए सीखते हैं। इसके लिए तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है फ़ोटो कंप्रेसर। या दो एम बी की एप्लीकेशन है लगभग। आप देख सकते हैं यही वो एप्लीकेशन है जिसे हम अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखा है, जिसका नाम है Q R Reduct Lite photo image compressor K B and M B. यहाँ से आप अपने किसी भी फ़ोटोज़ को जितनी रिक्वायर्ड में आपको फॉर्म में मांगा जा रहा है उतनी साइज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसे ओपन करने के पहले हम अपना ओरिजिनल फ़ोटो आपको दिखा देते हैं कि जो मेरा फ़ोटो है वो कितने साइज़ में है, ताकि आपको भी बिलीव हो जाए। आप देख सकते हैं यही मेरा फ़ोटो है। इस फोटो का फोटो का अगर हम डिटेल्स यहाँ से चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं फ़िलहाल तीन सौ लगभग अस्सी के बी के करीब है। अब हमें इसे रिसाइज करना है, मानिए हमें इसे पच्चीस के बी में रिसाइज करना है और इसका जो पिक्सल है वो भी गायब नहीं होना चाहिए, यानी कि फ़ोटो की जो क्वालिटी है वो भी हमें अच्छा आना चाहिए। तो आप देख सकते हैं फ़ोटो क्वालिटी फ़िलहाल अच्छी है क्योंकि यह हाई क्वालिटी में है। चलिए अब उस एप्लीकेशन के माध्यम से हम आपको रिसाइज करके बताते हैं। तो सिंपल इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने और इस तरीके से ओपन करें। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस होंगे। तो सिंपल आपको चूज फ़ोटो पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपने फ़ोटो को सिलेक्ट करें। तो हमने इस वाली फ़ोटो को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं जो मेरा फ़ोटो का ओरिजिनल साइज़ है यहाँ पर दिखाया जा रहा है तीन सौ उनासी पॉइंट जीरो नाइन के बी, यानी कि जीरो पॉइंट सैंतीस एम बी में है। अब यह फ़ोटो हमको चाहिए, मान लीजिए पैंतालीस के बी में चाहिए, तो हम यहाँ पैंतालीस लिखेंगे। यहाँ के बी ऑलरेडी पहले सेलेक्ट है। अगर आप और हाई फॉर्मेट में चाहते हैं एम बी में तो यहाँ से आप एम बी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोटो पाँच एम बी का है तो दो एम बी में करना चाहते हैं वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल हमें के बी में ही चाहिए। उसके बाद इतना सेलेक्ट करने के बाद सिंपल आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और कुछ सेकेंड वेट करेंगे। तो फाइनली आप देख सकते हैं जो मेरा फ़ोटो है वहाँ कंप्रेस कर दिया गया है। हमने पैंतालीस यहाँ सेलेक्ट किया था और यहाँ चवालीस पॉइंट तीन तीन के बी में ये फ़ोटो मेरा कंप्रेस हो चुका है। अब यह फ़ोटो कंप्रेस हो चुका है सैंतीस जीरो पॉइंट सैंतीस एम बी से zero point four M B में, यानी कि तीन सौ उनासी के बी जो था वो उससे होकर के चौवालीस के बी में आ गया है। चलिए अब चलते हैं हम अपने गैलरी में और वहाँ पर इस फ़ोटोज़ को दिखाते हैं। तो इसके लिए गए हम अपने गैलरी में। इसका एक बाय डिफ़ॉल्ट फोल्डर बन जाता है आपके मोबाइल में इस एप्लीकेशन के नाम से, तो उस फोल्डर को हम ढूंढ लेते हैं।
क्यू आर लाइट करके एक फोल्डर बनता है। जी हाँ, तो यही वो मेरा फोल्डर है, हमने इसे ढूंढा तो देख सकते हैं यह फोटो आ चुका है। पहले इसकी क्वालिटी देखिए, कोई ख़राबी नहीं हुई क्वालिटी में, परफेक्ट तरीके का क्वालिटी है। और चलिए इसका साइज़ हम यहाँ से बताते हैं। तो हम यहाँ मोर पर क्लिक किए और डिटेल्स पर क्लिक किए तो आप देख सकते हैं यहाँ परफेक्ट साइज़ चवालीस पॉइंट थ्री थ्री करके के बी आ चुका है, जो कि लगभग आठ सौ के बी के करीब था। तो कुछ यही टिप्स थी जो कि हमने आपके साथ शेयर किया कि आप अपने स्मार्टफोन के माध्यम से फ़ोटो और signature, आपको बता दें कि सेम इसी तरीके से आप signature को अपने इच्छा अनुसार के बी में कंप्रेस कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में कीजिए, हम उसे सुधारने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।